हेलो दोस्तों, welcome to our channel be a programmer में। तो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कैसी एमएनसी की, that is London based MNC and Deloitte उसका नाम है। काफ़ी फेमस एमएनसी है, काफ़ी लोग जानते होंगे, बिफोर कंपनी है। एंड हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसी अपॉर्चुनिटी की इसमें जो कि किसी भी ग्रेजुएट के लिए, कोई भी आप ग्रेजुएशन से हो आप अप्लाई कर सकते हो। Zero to one year of experience, मतलब एक फ्रेशर हो अप्लाई कर सकते हो, एक एक्सपीरियंस जो एक साल तक का तब भी अप्लाई कर सकते हो। क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है, एम एस एक्सेल की नॉलेज आपको चाहिए तो मैंने एक कोर्स भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वो भी उठा के कर सकते हो। डेफिनेटली वो आपको हेल्प करेगा इस पर्टिकुलर जॉब रोल में। एक्सेल की रिक्वायरमेंट भाई काफ़ी जॉब रोल्स में आ गई है, तो भाई उसमें आपको हेल्प करेगा। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो को, एक एक चीज़ें आपको डिस्कस करके दिखाएंगे, बिकॉज देखो जब हम लोग एप्लीकेशन करते हैं तो काफ़ी चीज़ें Job description में लिखी होती है जो हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, बस अप्लाई करते हैं। तो वो चीज़ें अगर रेज्यूमे में हो तो शॉर्टलिस्टिंग में थोड़ी हेल्प हो जाएगी, बिकॉज एटीएस होता है एप्लीकेशन ट्रैकिंग सिस्टम, जो हमारा रेज्यूमे को शॉर्टलिस्ट करता है, कोई इंसान नहीं बैठा है शॉर्टलिस्ट करने के लिए। तो वो सारी चीज़ों का हम लोग ध्यान रख के इस सारी चीज़ें बोलेंगे। अगर आप एक वीडियो बोलोगे कि एटीएस के ऊपर वीडियो बनाओ तो I will make a video. हो सकता है किसी एक्सपीरियंस बंदे को लाए जिसको इस बारे में एक्सपीरियंस हो, पता हो, उससे उसको थ्रू हमारे वीडियो बनाओ। बहुत ढेर सारे पॉडकास्ट वगैरह आ रहे हैं, इंटरव्यूज एक्सपीरियंसेस आ रहे हैं, आप डेफिनेटली देखो चैनल को, काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी चीज़ें हम लोग लेके आ रहे हैं। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो को, वीडियो को लाइक करें, कमेंट जरूर करना, डेफिनेटली हमें काफ़ी अच्छा लगेगा। एंड uh, मैं आपको काफ़ी बार बताता हूँ Relevel के बारे में। Relevel एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, स्किल बेस है, स्किल आप, आपके पास है, आप आराम से अपना जॉब क्रैक कर सकते हो किसी भी फील्ड का। नंबर ऑफ टेस्ट हैं, आपको बिजनेस डेवलपमेंट में चाहिए, आपका बैक एंड में चाहिए, फ्रंट एंड में चाहिए, सॉफ्टवेयर में चाहिए, टेस्टिंग में चाहिए, किस चीज़ में, एचआर में चाहिए, सेल्स में चाहिए, मार्केटिंग में चाहिए, किसी चीज़ में आप इसमें टेस्ट दे सकते हो। तो भाई आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। एंड इनका एक क्या नाम है, इनके कोर्सेज भी हैं जो कि जॉब गारंटी आपको देते हैं। अगर आपको ऐसा डर लगता है भैया कि पता नहीं कैसा पढ़ाएंगे, एक बार कोर्स ले लिया तो भैया झंझट हो जाएगा, तो ये लोग अब इतना भरोसा है इनको अपने कोर्सेज पे कि चौदह दिन का ये लोग दैट इज रिफंड पॉलिसी दे रहे हैं। कोई क्वेश्चन ये लोग नहीं पूछेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है, आपको वापस करना है कोर्स, आप चौदह दिन के अंदर डेफिनेटली वापस कर सकते हो। उतना तो समझ में एक हफ्ते में समझ में आ जाता है कि कोर्स कैसा है। तो वो सारी चीज़ें आपको लिंक दोनों डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। आपको टेस्ट प्रिपरेशन का लिंक और आप क्या नाम है जैसे जो कि कोर्सेज का लिंक है, और आपको डायरेक्ट फ्री टेस्ट में अप्लाई करने का लिंक, वो भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। अभी जाके अप्लाई करो, ट्राई करो, बहुत ढेर सारे लोगों की सिलेक्शन हो चुकी है। आप क्यों वेट कर रहे हो, आप भी जाओ लाइन में। चलो तो अभी हम लोग आ गए हैं वेबसाइट पे, that is of Deloitte. And ये अपॉर्चुनिटी मैं अपनी देसी मास्टर वेबसाइट पे डालूंगा। आप मेरे वेबसाइट पे जाओगे देसी मास्टर, तो नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे पोस्टेड होती हैं, दैट इज डेली कुछ ना कुछ नया आ रहा होता है। अदरवाइज अगर आपको अपॉर्चुनिटीज नहीं चाहिए, फ्री रिसोर्सेज बहुत ढेर सारे हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से रिलेटेड, नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज से रिलेटेड, तो डेफिनेटली उसको फॉलो कर सकते हो। तो उसी वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उसके बाद अप्लाई नाउ का लिंक आपको उसी वेबसाइट से देसी मास्टर से मिलने वाला है, तो वहां जाके सर्च जरूर कर लेना। नेक्स्ट थिंग फिर जो जॉब रोल है, that is customer support analyst के जॉब रोल होने वाला है, that is came in Deloitte.
Deloitte एक लंदन बेस्ड एमएनसी है, मल्टीनेशनल कंपनी है, बिग फोर कंपनी में आती है। ऑडिटिंग बिग फोर चार कंपनीज अगर आपको नहीं पता है तो भाई कमेंट करके, जिनको पता है वो कमेंट करके बता देना ताकि लोगों को पता चल जाए बिग फोर कौन कौन सी कंपनी है, आप गूगल भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद फिर मैं पिन कर दूंगा जिसका आंसर सही होगा। उसके बाद फिर यहाँ पर देखो that is position, position summary. उसके बाद फिर यहाँ पे पोजीशन समरी में आने से पहले सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, एलिजिबिलिटी। भैया एलिजिबिलिटी फिर क्वालिफिकेशन बता दो। सबसे पहले एलिजिबिलिटी दैट इज आप किसी भी ग्रेजुएट से हो, if you are from any graduation you can apply for this, कोई भी इश्यूज उसमें नहीं होने वाले हैं। एंड अगर आपके पास experience, like you are having experience of zero to one year of experience, you can apply for it, मतलब आप आराम से इसमें अप्लाई कर सकते हो, कोई भी इश्यूज नहीं उसमें होंगे। एंड अगर आपके पास कोई भी मतलब आपके पास एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स, मतलब कस्टमर सर्विस, आप बात करने का तरीका है, as I am explaining anything आपको समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत, ठीक है, तो वो कहते हैं थोड़ा बहुत कम्युनिकेशन कस्टमर सर्विस एक्सपीरियंस अगर है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज नहीं है तो कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, आप तभी भी अप्लाई कर सकते हो। दूसरी चीज़ क्या रिक्वायर्ड है भैया, आप फ़ोन पे, चैट पे, ईमेल पे सही से बात करो, सारी चीज़ें टेस्ट होंगी, इसीलिए एलिजिबिलिटी यहाँ पे रखी है, तो भाई उसका ध्यान रखना आप लोग डेफिनेटली। उसके बाद एक्सीलेंट स्पोकन इंग्लिश लिटरेसी, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज आपको सही से बात करने आनी चाहिए, बात करना आना चाहिए, प्रोफिशिएंसी चाहिए भैया ग्रामर का, बिकॉज आप मेल लिखोगे, चैट करोगे तो भाई ग्रामर का आपको इंपॉर्टेंस वहाँ पे चाहिए, ठीक है, आपको इंपॉर्टेंस नॉलेज चाहिए। उसके बाद proficient with M S office, मैंने आपको बताया ना एक्सेल की नॉलेज, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बेसिकली जो होता है ना उसमें आपका आउटलुक आता है, मेन मेजर मेजर चीज़ है जो हम लोग को कंपनी में जरूरत होती है। आउटलुक आ गया, वन नोट आ गया, उसके बाद फिर आपको एक्सेल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हर एक जॉब रोल में आजकल इंपॉर्टेंट हो गया। I am a data engineer, I am using Excel daily rigorously मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो भाई आपको डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में कोर्स दे ही दिया, जाके तुरंत सीख सकते हो। उसके बाद फिर यहाँ पे सर्विस, अगर आपके पास सर्विस नाउ का एक्सपीरियंसड है, कोई मतलब एक्सपीरियंस सर्विस नाउ का, तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज प्रेफर्ड है तो बहुत अच्छी बात है, मतलब आपको थोड़ा प्रेफरेंस मिलेगा, नहीं है तो कोई दिक्कत भी नहीं होने वाला है। उसके बाद फिर आपको कस्टमर सर्विस का वो एक्सपीरियंस है, बहुत अच्छी बात है। Excellent communication skills and comfortable to work. तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन की शिफ्ट है यहाँ पे, जैसे देख सकते हो। एंड सबसे पहली चीज़ जो ट्वेंटी फोर बाई सेवन शिफ्ट का मतलब क्या होता है भैया कि आप मतलब different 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 shifts होते हैं, first shift, second shift, third shift, morning shift, afternoon shift, night shift, अलग अलग कंपनीज में अलग अलग तरीके से उसको क्या कहते हैं बोला जाता है, ठीक है, तो उसका आपको टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद ऊपर यहाँ पे देखो शिफ्ट कौन कौन से होंगे भैया, वन टू थ्री, क्या टाइमिंग्स होंगी। टाइमिंग्स बेसिकली जो मैंने फ्लेक्सिबल लिखा हुआ है थंबनेल में, उसका मतलब क्या है, तीन शिफ्ट है। सबसे पहला शिफ्ट है साढ़े पाँच बजे से लेकर ढाई बजे तक, दूसरा शिफ्ट है दो बजे से लेकर ग्यारह बजे तक, तीसरा शिफ्ट है नौ बजे से लेकर छह बजे तक। एंड ये रोटेशनल बेसिस पे होते हैं, हर मंथ वो चेंज होते हैं, एवरी मंथ यहाँ पे लिखा हुआ है rotational shift changes to every month. मतलब सपोज आपको मॉर्निंग शिफ्ट मिल गया तो ऐसा टेंशन नहीं लेना है भैया कि हाँ मॉर्निंग शिफ्ट मिल गया भैया हमेशा मॉर्निंग शिफ्ट रहेगा, आफ्टरनून शिफ्ट हो सकता है, नाइट शिफ्ट हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, शिफ्ट्स आपके रोटेट होते रहेंगे, उसका आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
उसके बाद क्या क्या चीज़ों का आपका हैविंग पैशन ऑन टेक्निकल, ठीक है, टेक्निकल नॉलेज आपके पास होने लर्निंग क्विक लर्नर आपको होना है, प्रोवाइड्स कस्टमर सर्विस एक्सपीरियंस, मतलब आपके पास सपोर्ट जो है बेसिकली कस्टमर का सपोर्ट करना है कि भाई उसको कोई भी डाउट है, कोई भी चीज़ है उसको प्रॉब्लम हो रही है तो भाई उसको सपोर्ट करके उसी चीज़ों को सॉल्व आउट करवाना है। That is a major important thing, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं सारी चीज़ें। अगर आपको ये सारी चीज़ें मतलब आप बात नहीं सर सही से कर पा रहे पोलाइटली, मतलब इंटरव्यू में बहुत पोलाइट रहना है, बहुत चीज़ों में बहुत चीज़ें टेस्ट की जाएंगी, बिकॉज कस्टमर सर्विस एक ऐसा ही बंदा हो सकता है जो पोलाइट हो, सही से बात कर सके, एक्सप्लेन सही से चीज़ों को कर सके। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। उसके बाद नीचे जाओगे तो यहाँ पे देखो दैट इज करेक्शन, मतलब कोई भी डाउट हो रहा है कस्टमर को, कस्टमर पास उसके पास आया, सारे डाउट्स क्लियर हुए, उसके बाद सारी चीज़ें हो गई। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे that is about your job description के बारे में थोड़ा सा लिखा हुआ है, तो उसके बारे में पढ़ लेते हैं। कस्टमर हैंडलिंग कॉल एटिकेट्स आपको आना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। End to end ticket management भी आपको आना चाहिए। बेसिक कंसेप्ट जो है इंसिडेंट प्रॉब्लम, मतलब जब भी आप काम करोगे ना टिकट्स पे आपके काम आएंगे, इंसिडेंट्स होते हैं, जीराज होते हैं, उस पर आपके काम आते हैं। तो इंसिडेंट्स और ये सारी चीज़ें बहुत ही प्रायोरिटी वाली चीज़ें होती हैं कि भाई तुरंत मतलब कोई कस्टमर को कोई इशू हुआ तुरंत वो आप लोग कर दिए, ठीक है। बिकॉज ये सर्विस बेस्ड कंपनी, ऑडिटिंग कंपनी है और सर्विस बेस्ड कंपनी एक बिग फोर है, बट ये सर्विस इसका एक क्लाइंट होगा या कोई भी कंपनी होती है क्लाइंट होता है, क्लाइंट के लिए वो लोग काम करते हैं, तो उसका आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपके पास non voice support, voice support का आपके पास एक्सपीरियंस है, बहुत अच्छी चीज़ है। एस एल ए आपका जो भी सर्विस लेवल एग्रीमेंट दिया हुआ है, दैट इज कोई भी एक टाइम दिया हुआ है, एस एल ए का मतलब ये होता है कोई एक टाइम दिया हुआ है, प्रेफर्ड टाइम, उससे आपको पहले चीज़ें करनी है, उसके पहले आपको करवा देनी है। That is an important point, that is an important thing, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे जाओगे तो आपको ये सारी चीज़ें, that is respond to the mails, triggers आएंगे, ट्रायज, ट्रबल शूट इशूज रहेंगे, तो वो सारी आपको क्लियर करवाने हैं। अप्लाई करने के लिए जस्ट अप्लाई now but आप करना है। उसके बाद फुल आपको देखो लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हो, otherwise you can create your profile अगर आपका कोई भी अकाउंट नहीं है। या आप, आ, सबसे पहली चीज़ you can also upload wire, मतलब आप अपना आ, क्या कहते हैं, you can also upload the things via your everything by your resume also, मतलब रेज्यूमे अपलोड करके या लिंक्डइन के थ्रू भी कर सकते हो। मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे मैंने अपना रेज्यूमे अपलोड किया, उसके बाद काफ़ी चीज़ें जो होंगी वो अपने आप आ जाएंगी, काफ़ी चीज़ें होंगी जो आपको मैनुअली भरनी पड़ेंगी। जैसे यहाँ पे देखो काफ़ी चीज़ें मेरे को मैनुअली, वो डिपेंड करेगा आपके रेज्यूमे फॉर्मेट पे कैसा है सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें। उसके बाद यहाँ पे मैंने फर्स्ट नेम डाला एंड प्रिफर्ड में भी आपको फर्स्ट नेम में सेम नाम डाल सकते हो, ठीक है, अदरवाइज आपको मैंडेटरी नहीं है डालना वो चीज़, तो वो एक्सेप्ट कर सकते हो, ठीक है, बिकॉज स्टार लगा होगा अगर वो कुछ भी मैंडेटरी होगा वो हो गया। उसके बाद फिर आपको ईमेल एड्रेस, भैया मेरा ईमेल एड्रेस तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसी पे तो मेरे को रिस्पॉन्स आएगा, तो उसके आपको ध्यान रखना है, बिकॉज बाकी लोग क्या करते हैं ना, बहुत लोग ईमेल पर रिस्पॉन्स के मतलब ईमेल गलत भर देते हैं या कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसका आपको ध्यान रखना भी है कि सारी चीज़ें ऐसे करके भरना है। उसके बाद फिर यहाँ पे अपना आ, इंडिया चूज़ किया, उसके बाद इस स्टेट आपका क्या है, तो वो, आ, मैं कर्नाटका में फ़िलहाल हूँ तो कर्नाटका चूज़ आउट कर लिया। उसके बाद फिर आपका सिटी, मेरा सिटी क्या है, बैंगलोर है फिलहाल, तो वो डाल दिया। उसके बाद फिर आपको आ, क्या नाम है, पिन कोड, तो मेरा one five zero one zero three, ठीक है, पाँच सौ साठ एक सौ तीन डाल दिया। उसके बाद I am a mail वो डाल दिया। उसके बाद अपना वर्क एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो रिमूव कर सकते हो।
No issues with that. अगर रिमूव नहीं हो रहा तो भैया क्या करना है, सबसे पहली चीज़ यहाँ जीरो भरा, यहाँ पे एन ए भरा, बिकॉज ये फ्रेशर्स के लिए भी है। उसके बाद यहाँ पे अदर भरा, अदर का ऑप्शन रहता है, अदर ऐसे चूज करोगे मिल जाएगा, एन ए भर देना। उसके बाद फिर यहाँ पे स्टार्ट डेट डाला, सिटी डाला, ये सारी चीज़ भर के ऐसे ही चीज़ें भरनी होती है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू कर दिया। फिर आपका एक एक स्टेप है, स्टेप बाई स्टेप है। सबसे पहले आपने सेलेक्ट किया रेज्यूमे, पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरी, जॉब स्पेसिफिक क्वेश्चन भरे, उसके बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन भरा, review and submit, that is the last step. उसके बाद आपका फॉर्म आगे बढ़ जाएगा। सो यही सारी चीज़ें थी। आपको कोई भी डाउट होता है भाई आप कमेंट करके पूछ सकते हो। सिमिलरली हमारी देसी मास्टर की वेबसाइट है जहाँ पे हम लोग काफ़ी चीज़ें पोस्ट आउट करते रहते हैं, as I have told you in the starting only. यहाँ पे आपको जॉब सपोज आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे आपने खोला, नीचे आप गए, यहाँ पे प्रॉपर सारी चीज़ें रहती है, अप्लाई का बटन मिला, अप्लाई नाउ पर टैप कर दिया। अदर देन दैट आपको प्रिपरेशन के लिए कुछ चाहिए तो क्या नाम है यहाँ पे टैप किया, और उसके बाद आपको सपोज सर्टिफिकेशन के लिए सर्टिफिकेट फ्री कोर्सेज वगैरह भी पोस्ट आउट करते हैं, मटेरियल्स पोस्ट आउट करते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ आपको यूज़ हो सकते हैं। सपोज नॉन कोडिंग करियर आपको पता करना है तो यहाँ पे एक पोस्ट है कैसे स्विच करना है नॉन टेक से टेक में, उसका एक प्रॉपर वीडियो के साथ प्रॉपर पोस्ट भी है। ये आप खोलोगे ना आपको वीडियो भी यहीं पे मिल जाती है, आपको प्रॉपर पोस्ट भी मिल जाता है, सारा कुछ एक्सप्लेन करते हैं, तो वो आपको हेल्प कर सकता है। सिमिलरली काफ़ी चीज़ें हैं जो यहाँ पे हेल्प कर सकती हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन कर रहा हो, इन्फोसिस की, कॉग्निजेंट की, टीसीएस की, उसके बाद फिर एम्फेसिस की, किसी की भी सारी चीज़ें यहाँ पे non tech TCS smart hiring की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, सब कुछ यहाँ पे एमबीए हायरिंग की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, उसका मटेरियल्स है, सब कुछ हम लोगों ने पोस्ट आउट किया है फ्री ऑफ कॉस्ट। Relevel के मटेरियल्स भी फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, आप डेफिनेटली कोर्स नहीं लेना कोई दिक्कत नहीं है, आप definitely free of cost material से भी क्रैक कर सकते हो, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो वो सारी चीज़ें आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स वगैरह दे दिए गए हैं, डेफिनेटली लाइक करें, कॉमेंट कर देना, डेफिनेटली हमें काफ़ी अच्छा लगेगा। काफ़ी एफर्ट्स लगते हैं इन सारी वीडियोज़ को लेके आने में, इन सारे प्रिपरेशन मटीरियल्स को प्रिपेयर करने में, तैयार करने में, एक जगह सारी चीज़ लाने में। तो प्लीज़ यार लाइक करें, कमेंट करना, यही हमारा मोटिवेशन रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, ध्यान रखना।